नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे की कैलपोल सस्पेंशन का उप्योकिन कंडिशन्स में किया जाता है कैलपोल सस्पेंशन को बच्चों को कैसे देना चाहिए और Calpol Suspension की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं? और यहां भी discuss करेंगे कि Calpol Suspension को बच्चों को देते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए। Calpol Suspension का उप्योग मुख्य रूप से बुखार को कम करने के लिए किया जाता है। Calpol Suspension बुखार को कम करती है। इसके अलावा Calpol Suspension का उपयोग दर्द को कम करने के लिए भी किया जाता है कैलपोल सस्पेंशन का उप्योग सिरदर्ध होने पर, मासपेशियों में दर्ध होने पर, जोडों में दर्ध होने पर, दातों में दर्ध होने पर, कमर के दर्ध, कान के दर्ध, माइग्रेन के दर्ध और गले के दर्ध आधी कंडीशन्स में कैलपोल सस्पेंशन का दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो क्रिप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं वैसे क्या पॉल सस्पेंशन दर्ग और बुखार की एक बहुत ही सुरक्षित दवा है और ज्यादा तर बच्चों क्या पॉल सस्पेंशन की वज़़ से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन ज्यादा खुराक में क्याल पॉल सस्पेंशन को लेने से लिवर डेमेज हो सकता है इसलिए आपको क्याल पॉल सस्पेंशन को आपके साबदानिया रखनी चाहिए लगातार 10 दिन से अधिक क्यालपोल सस्पेंशन को लेना रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए डॉक्तर की सला के बिना क्यालपोल सस्पेंशन को लगातार दस दिन से अधिक नहीं लेना चाहिए। अगर किसी बच्चे को क्यालपोल सस्पेंशन या इसके किसी भी इंग्रिडेंट जैसे पैरासितामोल आदी से ऐलर्जी है, तो ऐसे बच्चों को कैलपोल सस्पेंशन को नहीं देना चाहिए, अब हम डिसकस करेंगे कि कैलपोल सस्पेंशन को बच्चों को कैसे देना रेक्मेंडेड होता है, कैलपोल सस्पेंशन को खाना खाने से पहले भी दिया जा सकता है, और खाना खाने के बार भी दिया जा सकता है, कैलपोल सस्पेंशन को डॉक्टर बच्चों के शरीर के वजन के हिसाब से 10 mg से लेकर 15 mg पर किलोग्राम डोस को दिन में 3 से लेकर 4 बार लेने की सला देते हैं, वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया त तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका कैलपोल सस्पेंशन से समबंधित कोई प्रश्न है, तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.